हेलो दोस्तों आप नभीन और इस वीडियो में करने वाला हूं क्लास 10 का कुश्चन जो कि मैंने चप्टर कोडिने जमेटर से लिया है और इसे CBSE ने 2014 में पूछा था तो चली शुरू करते हैं तो देखें सम्वे में दिया है पॉइंट P, Q, R and S divided the line segment joining the point A इसके कोडिनेट दिया है 1, 2 and B इसके कोडिनेट है 6, 7 in 5 equal parts find the coordinates of the point P, Q and R तो देखें सम्वे में दिया है एक line segment है जिसमें की point P, Q, R, S इस line segment को divide कर रहे हैं equal parts में 5 equal parts में कर रहे हैं 1, 2, 3, 4, 5 यानि कि हम कहा सकते हैं कि यहाँ AP equal to P, Q equal to QR equal to RS equal to SB तो यहाँ पर इन सभी का ratio जो है 1 is to 1 is to 1 is to 1 होगा इसके लाव हमें यहाँ पर यह बताया है कि A के coordinate जो है वह 1 और 2 है तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूं A के coordinate 1 और 2 और B के coordinate 6 और 7 है तो हमें यहाँ पर P, Q, R के coordinates को निकालना है तो सबसे पहले मैं यहाँ पर लिख लेता हूं कि हमें यहाँ पर दिया हुआ है कि यहाँ AP equal to PQ equal to QR equal to RS equal to SB यह सभी मैं 1 के equal कह सकता हूं तो और देखे अगर हम यहाँ पर एक छोटा सा roughly figure बना लें इसी line segment का यहाँ पर A है यहाँ B है और इधर P है जब यह सब 1 is to 1 is to 1 ratio में है तो यानि कि यह 1 रहेगा और बाकी जो है हमारे पास 1 2 3 4 तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि इस तरह से AP और PB जो है 1 is to 4 ratio में करेंगे तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूं कि P और यहाँ पर section formula M1 plus M2 यहाँ लिखते हैं फिर upon में M1 plus M2 यहाँ पर आता है X2 यहाँ है X1 फिर कॉमा यहाँ पर वैसी M1 प्लस M2 यहाँ पर M1 प्लस M2 यहाँ हैगा Y2 यहाँ है Y1 M1 हमारा 1 होगा M2 हमारा 4 होगा तो अब मैं यहाँ पर इसको put कर लेता हूं देखे M1 M1 यानिकी 1 X2 X2 यहाँ पर होगा हमारा 6 फिर प्लस फिर M2 M2 यहाँ 4 है multiply X1 X1 हमारा यहाँ 1 होगा upon में M1 प्लस M2 यानिकी 1 प्लस 4 फिर M1 यानिकी 1 अब आगे है Y2 Y2 यानिकी 7 प्लस उसके बाद है M2 M2 यानिकी 4 multiply फिर Y1 Y1 यानिकी 2 upon में 1 प्लस 4 यानिकी M1 प्लस M2 यहाँ पर हम इसको solve करेंगे तो हमें P के coordinates मिल जाएंगे तो देखें यहाँ हम लिख सकते हैं 6 बन जा 6 4 बन जा 4 upon में 5 कॉमा यहाँ पर 7 बन जा 7 यहाँ 4 तू जा 8 और 4 प्लस 1 5 अब यहाँ पर score solve कर लेते हैं तो हम लिख सकते हैं P यहाँ पर 10 upon में 5 यहाँ पर 15 upon में 5 यह कट करेंगे तो 5 2 जा 10 और यहाँ पर 5 3 जा 15 तो इस तरह से P के coordinates जो हमारे पास आ गए है 2,3 अब हम यहाँ पर निकालेंगे R के coordinates को तो अगर हम R को देखें तो R जो है वो midpoint है P B का यहाँ पर P point है यहाँ पर B point है तो हम यहाँ पर midpoint formula लगाएंगे तो मैं यहाँ पर इसको दुबारा से बना लेता हूं एक roughly figure यहाँ पर line इस तरह से है यहाँ पर point P Q R S और यहाँ पर है P तो देखें P के coordinate अभी मिले मुझे 2,3 और B के coordinate हमें question में given थे 6,7 हम यहाँ निकालेंगे R के coordinates को तो R जो है यहाँ पर midpoint है ठीक है P B का तो यहाँ पर midpoint formula लगाएंगे तो midpoint formula मैं लिख लेता हूं कि midpoint of P B equal होगा X1 plus X2 upon me 2 यहाँ पर Y1 plus Y2 upon me 2 इस formula हम यूज़ करेंगे तो देखें यहाँ पर हमारा X1 यह है और X2 यह है तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं 2 plus 6 upon me 2 इसी तरह से हमारा Y1 3 है और Y2 7 है इसके upon me 2 करेंगे तो यहाँ पर हम इसको solve करते हैं तो 6 plus 2 होगे 8 8 upon 2 और यहाँ पर 10 upon 2 यहाँ 2 4 जा 8 और 2 5 जा 10 तो इस तरह से R के coordinates आ जाते हैं हमारा पास 4 और 5 अब देखें अब हम निकालेंगे Q के coordinates तो यहाँ पर अगर हम देखें यह है Q ठीक है और Q जो है midpoint होगा P और R का जिसमें हमें P के coordinates भी पता है और R के coordinates भी पता है अभी अभी निकाला है हमने R के coordinates तो यहाँ पर भी हम midpoint formula यूज कर पाएंगे क्योंकि यहाँ पर यह middle में है तो इसको मैं दुबारा से रफली बना लेता हूं अब देखें P के coordinates हमने निकाले थे 2 और 3 और R के अभी निकाला है हमने 4 और 5 यह coordinates हैं Q के निकालने तो मैं यहाँ पर निकालूंगा Q के coordinates को तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूं Q is midpoint of PR PR का midpoint है तो इसलिए हम यह midpoint formula लगाएंगे तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि coordinates of Q यहाँ पर X1 plus X2 upon me 2, Y1 plus Y2 upon me 2 अब देखें यहाँ पर X1 2 है X2 4 है upon me 2 उसके बाद Y1 3 है Y2 5 है upon me 2 और यहाँ पर हम इसको और solve करते हैं तो 2 और 4 हो गए 6, 6 upon 2 और यहाँ पर हो गए 3 और 5 8, 8 upon 2 तो यह cut हो जाता है 3 जापे और यह cut हो जाता है 4 जापे तो इस तरह ऐसे Q के coordinates आ गए हमारे पास 3,4 तो मैं आशा करते हूंगा आपको इस समस्क्रास के लिए पहरे से upload हैं आप उन्ने देख सकते हैं तो म आपने समस्के साथ तब तक के लिए good bye